अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में मैं ड्रेसेस के बहुत ही खूबसूरत से डिज़ाइन आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, जिसमें फ़र्स्ट dress हमारे पास कुछ इस तरह का है। यहाँ पे जिस तरह से कैटलॉग में दिखाया गया है सेम उसी तरह का ये dress है और उसी तरह से हमने इसको डिज़ाइन किया है। शेफून का जो है वो उसका दुपट्टा है और पूरी शर्ट के ऊपर इस तरह से ये एम्ब्रॉयडरी की हुई है। चिकनकारी के ऊपर ये dress बना हुआ है और गला जो है वो हमने इसका सिंपल रखा है। राउंड गला बना के आगे कट लगा लिया है और इसमें इस तरह की हमने ये डोरी लगा ली है। अच्छा, यहाँ पे हमने ब्लैक कलर की डोरी यूज़ की है क्योंकि दुपट्टे में जो है वो ब्लैक कलर आ रहा था, वो मैं आपको एंड में दिखा दूँगी। अच्छा, यहाँ पर जो इसका कलर था वो वीडियो में नहीं आ रहा, थोड़ा सा वाइट शेड आ रहा है, लेकिन रियल में जो कलर है इसका बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था और एम्ब्रॉयडरी भी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत नज़र आ रही थी। अब पता नहीं कि वीडियो में आप लोग को समझ आ रहा होगा या नहीं। अच्छा जी, यहाँ पे इसकी स्लीव्स देख लें, जिस तरह से कैटलॉग में Designing दिखाई गई थी सेम उसी तरह से हमने की है। कॉटन नेट हमने यूज़ की है डबल करके यहाँ पे, और स्लीव के ऊपर भी देखें इस तरह से एम्ब्रॉयडरी की हुई है। उसके बाद कॉटन नेट को हमने जो है वो fashion पट्टी के साथ स्टिच किया है। Then हमने इसके ऊपर लटकन लगा ली है पर्ल के साथ। इसके ऊपर मैं वीडियो बना चुकी हूँ, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आप सीखना चाहते हैं तो वहाँ से इसको बनाना सीख सकते हैं। उसके बाद जी यह आ गया इसका Daman का डिज़ाइन। Daman के ऊपर भी हमने जो कॉटन नेट है उसको डबल करके यूज़ किया है और इस तरह से लटकन स्टिच कर ली है। और बैक साइड की तरफ और chalk के ऊपर हमने इस तरह से ब्लैक कलर की Dori piping कर ली है। ये देखें इस तरह से। उसके बाद जी इसकी बैक साइड जो है वो सिंपल है, यानी प्लेन है इसकी बैक साइड, ये देखें। उसके बाद जी आ जाता है इसका ट्राउज़र। ट्राउज़र के ऊपर भी Designing की हुई है हमने। यहाँ पे हमने साइड कट वाला ये ट्राउज़र बनाया है और इसके सेंटर पे हमने इस तरह से सेम यही कॉटन नेट जो है वो डबल करके यूज़ की है। ये देखें इस तरह से। आगे की साइड हमने पेंचे को जो है वो चौड़ाई में फोल्ड किया है और इस तरह से सेंटर पे हमने ये कॉटन नेट लगा ली है। अच्छा, यहाँ पे ये dress किसी और का है, मेरा नहीं है। और काफ़ी लोग फिर कमेंट करना शुरू हो जाते हैं कि आप ही आप पर्दा करती हैं और इस तरह के ड्रेसेस पहनती हैं, तो जिस तरह के कस्टमर्स की डिमांड होती है फिर उसी तरह के ड्रेसेस हमें बना के देने पड़ते हैं। चले जी, ये हो गया। अब इसका दुपट्टा देख लेते हैं। यहाँ पे इसका शिफॉन का दुपट्टा है, इस तरह से ये प्रिंटेड दुपट्टा है और इसके पल्लू के ऊपर हमने यहाँ पे ट्राउज़र का फैब्रिक यूज़ किया है, यानी ट्राउज़र के फैब्रिक की हमने यहाँ पे पट्टी स्टिच कर ली है। अच्छा, जो मैंने लटकन आपको बनाना सिखाई हुई है वीडियो में, वो लटकन आप इस तरह से दुपट्टे के पल्लू के ऊपर भी पर्ल के साथ स्टिच करके लगा सकते हो। वो मैं पहले बनाना सिखा चुकी हूँ नेट के फैब्रिक के साथ, और उसके ऊपर मैंने दुपट्टे की Designing की वीडियो भी बनाई हुई है, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अगर आप लोग सीखना चाहते हैं डिटेल के साथ तो वहाँ से सीख सकते हैं। बाकी ये कंप्लीट लुक है dress का, पहना हुआ कुछ इस तरह से ये नज़र आएगा।
उसके बाद जी अपने सेकंड dress की तरफ चलते हैं। ये लॉन का है और ये टू पीस है। इस कुर्ती के ऊपर हमने लेस के साथ Designing की है, बहुत ही सिंपल। ये देखिए गला हमने कुछ इस तरह से बनाया है। इस तरह से लेस स्टिच करके उसके बीच में हमने यहाँ पे पर्ल्स को स्टिच कर लिया है सेंटर पे। अच्छा, इसके ऊपर मैं वीडियो बना चुकी हूँ इस नेक डिज़ाइन के ऊपर, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर कोई सीखना चाहते हैं तो उसको वहाँ से बनाना सीख सकते हैं। और यहाँ पे हमने fashion पट्टी के साथ इसी लेस को स्लीव के ऊपर स्टिच कर लिया है। इसके ऊपर मैं शॉर्ट वीडियो बना चुकी हूँ, अगर आप सीखना चाहते हैं तो उसको सीख सकते हैं। ओके जी, ये स्लीव्स हो गई इसकी। अब Daman की तरफ चलते हैं। इसके chalk जो हैं वो हमने सिंपल रखे हैं, ये देखें। और Daman के फ्रंट और बैक साइड की तरफ हमने लेस के साथ जो है वो ट्राउज़र का फैब्रिक यूज़ किया है इस तरह से। इसको हमने गुम तरीके से इस तरह से स्टिच कर लिया है। उसके बाद जी ये इसका ट्राउज़र आ जाता है। ट्राउज़र हमने साइड कट वाला बनाया है इस तरह से। और नीचे की साइड जितना चौड़ा हमने पंचा फोल्ड किया है उसके बाद धागे को हमने डबल किया है, यानी कि नॉर्मल जो रील होता है उसको डबल करके हमने उसकी यहाँ पे तीन तीन सिलाइयाँ लगा ली हैं, ये देखें इस तरह से। और थोड़ा हमने डार्क कलर यूज़ किया है जो कि कुर्ती में आ रहा था। बाकी ये ट्राउज़र इस तरह से सिंपल है। अच्छा, यहाँ पे पहना हुआ ये dress कुछ इस तरह से नज़र आएगा। उसके बाद ही चलते हैं अगले dress की तरफ। यहाँ पे ये lawn का सूट है और इसके ऊपर हमने अंगरखा स्टाइल में जो है वो Designing की है। इसके ट्राउज़र के ऊपर भी हमने Designing की है। सबसे पहले इसकी शर्ट देख लेते हैं। यहाँ पे हमने शर्ट को कट नहीं किया, बस लेस को जो है वो अंगरखा स्टाइल में हमने स्टिच किया है इस तरह से, ये देखें। और साइडों पे हमने यहाँ पे इसके डोरी यूज़ की है इस तरह से खुद से बना के। एक साइड को जो है वो हमने लेस के साथ स्टिच किया है और दूसरी साइड को फिटिंग के साथ। ये देखें इस तरह से ये नीचे तक यहाँ पे लेस हमने स्टिच कर ली है। और चाक Daman के ऊपर हमने इसके सिंपल Dori piping कर ली है, ये देखें इस तरह से। उसके बाद इसकी स्लीव्स यहाँ पे देखें वो भी हमने सिंपल रखी हैं। नीचे और ऊपर की साइड बॉर्डर पे हमने लेस को स्टिच कर लिया है। उसके बाद जी इसका आ जाता है जी ट्राउज़र।
ट्राउज़र पे यहाँ पे देखें हमने कुछ इस तरह से Designing की है। ये ट्राउज़र भी हमने साइड कट वाला बनाया है, ऊपर की साइड इलास्टिक यूज़ किया है और नीचे की साइड यहाँ पे शर्ट में से निकला हुआ इस तरह से ये प्रिंटेड बॉर्डर का पीस था, उसको हमने यहाँ पे स्टिच किया है। और नीचे की साइड हमने जो यानी कि कुर्ती में कलर्स आ रहे थे उस हिसाब से हमने एंकर का धागा उसमें यूज़ किया है। इस तरह से सिंपल लाइन्स स्टिच कर ली हैं, ऊपर की साइड हमने ये बॉर्डर का पीस स्टिच कर लिया है। तो ये इस तरह से सिंपल ट्राउज़र है इसका। अब पहना हुआ ये dress कुछ इस तरह से नज़र आएगा। उसके बाद ही चलते हैं अपने लास्ट dress की तरफ। यहाँ पे जो मैं आपको शर्ट दिखाने जा रही हूँ, इस तरह की मैं दो शर्ट पहले भी बना चुकी हूँ सेम Designing के साथ सेम कलर में। ये मैंने तीसरी शर्ट रेडी की है, इसके साथ मैंने ट्राउज़र भी रेडी किया है। अच्छा, मैं पहले ये Designing में दिखा चुकी हूँ, लेकिन यहाँ पे इसके साथ मैंने पर्ल्स को भी स्टिच किया है। तो पहले मैं इसका Daman आपको दिखा देती हूँ। ये देखें, लेस हमने स्टिच की है कट करके, जिनको नहीं पता उनको दोबारा बता देती हूँ। ये लेस का एक पीस था जिसको हमने सेंटर में से कट किया है, हाफ हाफ करके हमने इसको fashion पट्टी के साथ स्टिच किया है और बीच में हमने इसके पर्ल्स को स्टिच कर लिया है। इसके ऊपर मैं वीडियो बना चुकी हूँ, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और तीन तीन पर्ल्स को हमने स्टिच किया है। chalk के ऊपर सिंपल हमने इन पीसेस को इस तरह से उसी कपड़े के साथ स्टिच कर लिया है। फ्रंट बैक दोनों साइड पे इस तरह से ये बना हुआ है। उसके बाद जिसके गले की Designing की तरफ चलते हैं। राउंड गला हमने इसका बनाया है और सेम इसी तरह से हमने यहाँ पे इन फ्लावर्स को कट करके यहाँ पे स्टिच किया है और उरेब कपड़े को लेते हुए हमने इस तरह से इसकी Designing की है। अच्छा, गले को हमने फ्रंट साइड की तरफ फोल्ड करते हुए इन लेसेस को स्टिच किया है। बैक साइड से देखें ये कुछ इस तरह से नज़र आएगा गला। तो इस तरह से ये नेक डिज़ाइन हमने रेडी किया है। उसके बाद इसकी स्लीव्स आ जाती हैं। यहाँ पे स्लीव्स के ऊपर हमने पिंटेक्स लगाए हैं और नीचे की साइड सेम उसी तरह से हमने फ्लावर्स वाली लेस को कट करके हमने स्टिच किया है। ऊपर की साइड भी हमने लेस स्टिच कर ली है और इसको भी हमने गुम तरीके से यहाँ पे स्टिच किया है fashion पट्टी के साथ। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, अगर स्लीव डिज़ाइन को आप सीखना चाहते हो तो वहाँ से सीख सकते हो। उसके बाद जी इसका ट्राउज़र आ जाता है यहाँ पे। ये देखें ट्राउज़र कुछ इस तरह से बना हुआ है। साइड कट वाला हमने ये ट्राउज़र बनाया है और नीचे की साइड हमने इस तरह से Designing की है इसके ऊपर, ये देखें, और बीच में हमने इनके ये पर्ल्स स्टिच कर लिए हैं। तो ये हो गया जी इसका सिंपल ट्राउज़र।
अब किसी ने इस शर्ट का स्क्रीनशॉट लेना हो तो स्क्रीनशॉट ले लें। तो आज के लिए जी बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि सारे बनाए हुए ड्रेसेस आपको पसंद आए होंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो उसे सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।